हे पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं आपके अद्भुत रीति वाले प्रेम के लिए जो आपने अपने इकलौते पुत्र को देकर हम सभी पर प्रकट किया। सभी मसीही भाई बहनों को यीशु के नाम में शालोम। प्रेज the Lord, जय मसीह की। यीशु the saviour ministry और प्रभु यीशु मसीह में आपका भाई जेम्स आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत और परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। परमेश्वर हम सबको आत्मिक रीति से आशीषित करे यीशु के सामर्थ्य नाम में, आमीन। मेरे प्यारे भाई बहनों, आज का विषय है उपवास क्या है, सच्चा उपवास क्या होता है, क्या मसीही विश्वासियों को उपवास रखना अनिवार्य है और उपवास किस रीति से मसीही विश्वासी रख सकते हैं। मेरे प्यारे भाई बहनों, हमें यह जानना जरूरी है कि उपवास क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे मसीही विश्वासी ये समझते हैं कि केवल खाना पीना त्याग देना ही उपवास होता है। लेकिन जब हम बाइबल का अध्ययन करते हैं, बाइबल को पढ़ते हैं, तो बाइबल के अनुसार परमेश्वर के प्रति अपने प्रेम को और धन्यवादी को प्रकट करने के लिए अपनी शारीरिक इच्छाओं को और अभिलाषाओं को कुछ समयों या दिनों या हमेशा के लिए त्यागना ही उपवास होता है। तो आज हम उपवास के विषय में सभी प्रश्नों के उत्तर जानेंगे कि उपवास क्या होता है और सच्चा उपवास क्या है, और खासकर क्या मसीही विश्वासियों पर उपवास करना अनिवार्य है, और यदि उपवास रखें तो फिर किस रीति से रखें। हम बाइबल में कई प्रकार के उपवासों को देखते हैं, पुराने नियम में देखते हैं जब, तो कई प्रकार के उपवास वहां हम देखते हैं, जिसमें मुख्य तौर पर तीन प्रकार के उपवास हम देखते हैं। पहला जिसे हम कहते हैं आंशिक उपवास। इस उपवास में हम अपने भोजन में से कोई खास चीज या खास वस्तु कुछ समय के लिए त्याग देते हैं, और इसका उदाहरण हमें दानिय्येल नबी की पुस्तक उसका दसवां अध्याय और उसके दूसरे और तीसरे वचन में मिलता है। यहां पर लिखा है, उन दिनों मैं यानी दानिय्येल तीन सप्ताह तक शोक करता रहा। उन तीन सप्ताहों के पूरे होने तक मैंने ना तो स्वादिष्ट भोजन किया और ना मांस या दाख मधु को अपने मुंह में रखा और ना अपनी देह में कुछ तेल लगाया। यहां पर हम देखते हैं तीन हफ्ते के लिए दानिय्येल नबी ने उपवास रखा है और यह आंशिक उपवास है। इसमें उन्होंने कोई स्वादिष्ट भोजन नहीं किया, ना ही कोई मांसाहार किया, ना ही दाख मधु को पिया और अपने देह में कुछ तेल ना लगाया। तो तेल ना लगाने का जो तात्पर्य है वो ये है कि उस समय में अपने आप को फ्रेश रखने के लिए वो लोग जो है तेल को मला करते थे, अपने सर पर तेल वगैरह जो आजकल लोग क्रीम वगैरह लगाते हैं, उस समय फ्रेश रखने के लिए वो तेल लगाया करते थे ताकि लोग उन्हें फ्रेश जाने। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक आंशिक रूप से दानियल नबी ने तीन हफ़्ते के लिए परमेश्वर के लिए उपवास रखा है। इसमें उन्होंने अपनी सभी चीजों को, जो लग्जरियस चीजें हैं, उन्हें त्यागा है और एक साधारण जिंदगी को वहाँ जिया है। तो इसे आंशिक उपवास कहते हैं, जिसमें हम मांस को छोड़ दें या स्वादिष्ट भोजन को छोड़ दें, या हम बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो लग्जरियस बिस्तरों पे सोते हैं, लेकिन वो परमेश्वर के लिए जब उपवास करते हैं तो वो साधारण जमीन पर एक दरी बिछा करके, एक जो शीट है उसे बिछा करके उसमें सोते हैं। यानी कि पूर्णतः जिसे हम कह सकते हैं कि बिल्कुल सिंपल और एक साधारण भोजन और साधारण जिंदगी कुछ समय के लिए जो भी निर्धारित किया जाए, एक महीना चालीस दिन जो भी निर्धारित किया जाए, उसके लिए परमेश्वर के लिए सारी चीजों को त्याग करना आंशिक उपवास की श्रेणी में आता है। और दूसरे तरीके का जो उपवास है वो पूर्ण उपवास है, यानी पूरी रीति से उपवास करना, जिसमें ना ही कोई कुछ खाता है ना ही कोई कुछ पीता है। और इसका उदाहरण हम एस्तर की पुस्तक उसके चौथे अध्याय उसके पंद्रहवें और सोलहवें वचन में देखते हैं। यहाँ पर एस्तर अपनी सहेलियों के साथ और, और अपने कुछ लोगों के साथ तीन दिन के लिए ये उपवास रखती है। इसमें ना तो वो कुछ खाते हैं ना ही कुछ पीते हैं, यानी पूर्ण रूप से खाने पीने का त्याग करना कुछ निश्चित दिन के लिए, एक दिन के लिए या दो दिन के लिए या तीन दिन के लिए, जितनी भी जिसकी सामर्थ्य हो उसके हिसाब से वो इस उपवास को रख सकता है। इसे पूर्ण उपवास कहा जाता है। इसमें पूरा अन्न और जल पूरी रीति से त्यागना होता है। और तीसरे तरीके का जो उपवास है जो हम बाइबल में पाते हैं वो शारीरिक संबंधों में कुछ समय के लिए अवकाश लेना, यानी शारीरिक संबंधों में उपवास करना, जिसे हम पहला कुरिन्थियों सातवां अध्याय तीसरे वचन से लेकर छठे वचन तक पढ़ते हैं। यहां पर पौलुस ने बताया है कि जो पति पत्नी है वो आपस में अलग ना हो और प्रार्थना के लिए कुछ समय तक आपसी सम्मति के साथ अलग रहें और फिर एक हों, यानी कि प्रार्थना के लिए या उपवास के लिए वो एक दूसरे से अलग रहें और फिर उसके बाद साथ रहें। तो यहां पर हम देखते हैं कि ये शारीरिक संबंधों के विषय में भी एक उपवास है, ये भी एक उपवास की श्रेणी है। तो यहाँ तीन प्रकार के हमने उपवास देखे, एक आंशिक उपवास जिसमें हम कोई अपनी फेवरेट चीज है उसे त्याग कर देते हैं और एक साधारण जीवन जीते हैं किसी निश्चित पीरियड के लिए या निश्चित दिनों के लिए, और दूसरा पूर्ण उपवास जो एक दिन से लेकर के तीन दिन के बीच में हो सकता है, इसमें ना ही कुछ खाया जाता है और ना ही कुछ पिया जाता है। और तीसरा शारीरिक संबंधों में जो है उपवास रखना या अवकाश करना। तो ये तीन तरीके के उपवास ये शारीरिक त्याग हैं जिनको करने के द्वारा हम अपने प्रेम को, अपने धन्यवादी को परमेश्वर पर प्रकट कर सकते हैं और अपना संबंध परमेश्वर से और भी ज्यादा मजबूत बना सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, अब यहां पर दो प्रश्न उत्पन्न होते हैं। पहला, क्या मसीही विश्वासियों पर उपवास रखना अनिवार्य है?
दूसरा, नए नियम के अनुसार किस रीति से मसीही विश्वासियों को उपवास रखना चाहिए? तो पहले बात करते हैं, क्या मसीही विश्वासियों पर उपवास रखना अनिवार्य है? जब हम नया नियम पढ़ते हैं तो वहाँ देखते हैं मसीही विश्वासियों पर किसी भी प्रकार का उपवास को रखने के लिए कमांड या आदेश नहीं दिया गया है। यानी कि कोई भी मसीही विश्वासी उपवास रखने के लिए बाध्य नहीं है। ये उसकी खुद की स्वयं की इच्छा है कि वो अपने प्रेम को या धन्यवादी को प्रकट करने के लिए या प्रार्थनाओं को और ज्यादा प्रभावशाली बनाने के लिए वो उपवास रख सकता है, लेकिन उसके ऊपर कोई ये बाउंडेशन नहीं है कि उसे उपवास रखना ही रखना है, जैसे कि बहुत सारे अलग अन्य जातियों में या अन्य धर्मों में पाया जाता है। यहां पर शारीरिक चीजों को किसी भी रीति से मसीही विश्वासियों पर कंपलसरी या अनिवार्य नहीं किया गया है। केवल मन की शुद्धता और चाल चलन को ही यहां पर ऊपर रखा गया है। यानी कोई भी धार्मिक कार्य जो शरीर के द्वारा किया जाता है उसके लिए मसीही विश्वासियों को कोई कमांड या आदेश या अनिवार्यता नहीं दी गई है। तो सबसे पहली बात, मसीही विश्वासी उपवास रखने के लिए बाध्य नहीं है, बाउंड नहीं है। उन्हें किसी भी प्रकार का कोई भी कमांड या आदेश प्रभु यीशु मसीह के द्वारा या चेलों के द्वारा नहीं दिया गया है। तो अब बात करते हैं तो फिर हम उपवास रखते क्यों हैं? क्योंकि जब हम नया नियम पढ़ते हैं, खासकर जब हम प्रेरितों के कार्य पढ़ते हैं, क्योंकि प्रेरितों के कार्य वो पुस्तक है जिसमें हम चेलों को देखते हैं जब उन्होंने प्रचार किया है और एक मसीही जीवन जिया है। वो शुरुआती कलीसियाएँ हैं, जो पहली सदी की कलीसियाएँ हैं, वो बिल्कुल सही रीति से प्रभु यीशु मसीह की आज्ञाओं के अनुसार अपने जीवन को चला करते थे। और ये हमारे लिए एक प्रेरणा है कि वो किस प्रकार अपने जीवन को जिया करते थे और किस प्रकार वो प्रार्थना और उपवास में लगा करते थे। हम प्रेरितों के कार्य में पढ़ते हैं कि जो चेले हैं और जो पहली सदी की कलीसिया के जो मसीही विश्वासी हैं, वो प्रार्थना और उपवास किया करते थे। निरंतर वो प्रार्थना और उपवास के साथ वो अपने जीवन को जिया करते थे। पहला उदाहरण हम प्रेरितों के कार्य उसका तेरहवां अध्याय और उसके दूसरे वचन में देखते हैं। यहाँ पर लिखा है, जब वे उपवास सहित प्रभु की उपासना कर रहे थे तो पवित्र आत्मा ने कहा, मेरे लिए बरनबास और शाऊल को उस काम के लिए अलग करो जिसके लिए मैंने उन्हें बुलाया है। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो उपवास सहित प्रभु की उपासना कर रहे थे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वर के प्रति अपने धन्यवाद को और अपने प्रेम को और अपनी आराधना को प्रकट करने के लिए पहले सदी के मसीही विश्वासी और कलीसियाएँ प्रार्थना और उपवास किया करते थे। लेकिन यहाँ कोई ऐसा कमांड हमें नहीं दिया गया है कि वो किस तरीके का उपवास किया करते थे। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया कि तीन प्रकार के उपवास मसीही विश्वासी या जो प्रभु के लोग हैं वो रख सकते हैं। आंशिक उपवास वो रख सकते हैं, वो पूर्ण उपवास रख सकते हैं, वो शारीरिक संबंधों का जो अवकाश है वो भी रख सकते हैं। चाहे कोई सा भी उपवास हो, वो सभी परमेश्वर के लिए अपनी संसारिक और शारीरिक अभिलाषाओं को त्यागना होता है, जिससे कि हम अपने प्रेम को परमेश्वर के प्रति प्रकट करते हैं और अपने संबंध को परमेश्वर से जोड़ते हैं। और दूसरा उदाहरण हम चौदहवें अध्याय उसके तेईसवें वचन में पढ़ते हैं। यहां पर लिखा है, और उन्होंने हर एक कलीसिया में उनके लिए प्राचीन ठहराए और उपवास सहित प्रार्थना करके उन्हें प्रभु के हाथ में सौंपा, जिस पर उन्होंने विश्वास किया था। तो यहां भी हम देखते हैं कि जो उपवास और प्रार्थना है ये दोनों एक साथ दिखाई दे रही हैं, यानी उपवास और प्रार्थना एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यानी जब हम उपवास करते हैं या फास्टिंग करते हैं तो ये भी एक तरीके से परमेश्वर को धन्यवादी देना होता है अपने फिजिकल रूप से। तो हम नए नियम में देखते हैं कि जो मसीही विश्वासी हैं वो उपवास किया करते थे। और हम लूका के सुसमाचार उसके दूसरे अध्याय और उसके सैंतीसवें वचन में पढ़ते हैं, तो यहां पर लिखा है हन्ना के विषय में, हन्ना नामक एक भविष्यवक्तिन थी, वो चौरासी वर्ष की विधवा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी, पर उपवास और प्रार्थना करके दिन रात उपासना किया करती थी। तो यहां पर हम देखते हैं कि यहां प्रार्थना और उपवास के साथ यहां पर आराधना की जा रही है, उपासना की जा रही है। तो उपवास रखना और प्रार्थना करना ये परमेश्वर के लिए उपासना ठहरती है। तो यहां पर भले ही मसीही विश्वासियों को यह कमांड नहीं दिया गया है, बाध्य नहीं किया गया है कि आपको उपवास रखना ही रखना है, लेकिन ये एक तरीका है कि हम प्रार्थना करें, उपवास करें, ताकि इस रीति से हम परमेश्वर की उपासना कर सकें, उसकी आराधना कर सकें। क्योंकि प्रार्थना और उपवास परमेश्वर से मसीही विश्वासियों का संबंध गहरा करता है। और एक और बात हम देखेंगे, जब हम लूका का सुसमाचार उसका पांचवां अध्याय और उसके तैंतीसवें वचन से आगे पढ़ते हैं, तो वहां पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के जो चेले हैं वो उपवास नहीं रखा करते थे। देखिए यहां पर हम पढ़ते हैं, उन्होंने उससे कहा, यूहन्ना के चेले तो बराबर उपवास रखते हैं और प्रार्थना किया करते हैं, और वैसे ही फरीसियों के चेले भी, परंतु तेरे चेले तो खाते पीते हैं। यीशु ने उनसे कहा, क्या तुम बरातियों से जब तक दूल्हा उनके साथ रहे उपवास करवा सकते हो? परंतु वे दिन आएंगे जिनमें दूल्हा उनसे अलग किया जाएगा, तब वे उन दिनों में उपवास करेंगे। तो यहां पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के चेले उपवास नहीं किया करते थे। तो वहां लोगों ने पूछा कि भाई यूहन्ना के चेले हैं वो भी उपवास करते हैं, फरीसियों के चेले हैं वो भी उपवास करते हैं, लेकिन तेरे चेले तो खाते पीते रहते हैं, ये तो उपवास कभी नहीं करते।
तब वहां पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि इनका दूल्हा इनके साथ है, ये अभी खुशी में है, ये शोक में नहीं है। और जब ये शोक में होंगे, जब इनसे ये दूल्हा अलग किया जाएगा, यानी कि प्रभु यीशु मसीह का ये इशारा था कि जब वो क्रूस पे चढ़ाए जाएंगे तब वो शोक में होंगे। उस दौरान जब प्रभु यीशु मसीह का पुनरुत्थान नहीं हो जाता, उनके पास वो अपने आप को प्रकट नहीं कर देते, तब तक वो शोक भी करेंगे और उपवास भी करेंगे। तो इस बात में प्रभु यीशु मसीह का एक इशारा है कि यदि तुम मुझे अपने जीवन में ग्रहण करना चाहते हो, पवित्र आत्मा के अधीन बनना चाहते हो, तो तुम्हें उपवास रखना होगा। और प्रार्थना और उपवास ये दोनों एक दूसरे के साथ जब हम करेंगे तो ना केवल अपने प्रेम को प्रकट करेंगे या धन्यवाद को प्रकट करेंगे, बल्कि अपने रिश्ते को, अपने संबंध को परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के साथ भी दृढ़ और मजबूत करेंगे, जिसके द्वारा हम उस सहभागिता को पाएंगे जो सहभागिता पवित्र आत्मा के रूप में प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें दी गई है। तो यहां पर भले ही मसीही विश्वासियों पर जो उपवास है वो अनिवार्य नहीं है, लेकिन उपवास एक तरीका है, एक साधन है कि हम अपने रिश्ते को परमेश्वर के साथ मजबूत कर सकते हैं। लेकिन मेरे प्यारे भाई बहनों, केवल भूखे रहने से या शरीर की बातों को त्याग कर देने से ही क्या हम सच्चा उपवास कर पाएंगे? क्या ये सच्चा उपवास है कि हम केवल अपने सांसारिक इच्छाओं को या शारीरिक अभिलाषाओं को प्रभु के लिए या परमेश्वर के लिए त्याग दें? क्या इससे हमारी धार्मिकता सिद्ध हो जाएगी? नहीं मेरे प्यारे भाई बहनों, ये चीज तो तब करनी होती है जब हम पूर्ण रूप से नई सृष्टि बन जाते हैं। हमारा चाल चलन, हमारा जो चरित्र है वो प्रभु यीशु मसीह की परछाई में हो जाता है, हम नई सृष्टि बन जाते हैं। हमारा ये पहले जरूरी है कि हम आत्मिक रूप से उपवास करें, आत्मिक रूप से सच्चे उपवास को अपने जीवन में लेके आए। और इस बात को हम यशायाह नबी की पुस्तक उसका अट्ठावनवां अध्याय उसके चौथे वचन से लेकर जब दसवें वचन तक पढ़ते हैं तो वहां पर हम ये जान जाते हैं कि परमेश्वर किस प्रकार के उपवास से प्रसन्न होता है। आइए हम इसे पढ़ लेते हैं। यहां पर लिखा है, जैसा उपवास तुम आजकल रखते हो उससे तुम्हारी प्रार्थना ऊपर सुनाई नहीं देगी। यहां पर परमेश्वर कहते हैं कि जिस प्रकार का उपवास तुम लोग रखते हो उस प्रकार से तुम्हारी प्रार्थना मुझे सुनाई नहीं देगी, क्योंकि तुम केवल शारीरिक रूप से तो उपवास कर रहे हो, लेकिन तुम्हारा जीवन पूर्ण रूप से पाप में फंसा हुआ है, तुम्हारा चरित्र पूर्ण रूप से पाप में फंसा हुआ है। यदि तुम्हारा जीवन नहीं बदला है, तुम नई सृष्टि नहीं बने हो, तो यदि तुम उपवास भी करते रहोगे और प्रार्थनाएं भी करते रहोगे तो वो प्रार्थनाएं मेरे तक नहीं पहुंचेंगी, मुझे सुनाई नहीं देंगी। यहां पांचवें वचन में लिखा है, जिस उपवास से मैं प्रसन्न होता हूं, अर्थात जिसमें मनुष्य स्वयं को दीन करे, क्या तुम इस प्रकार करते हो? क्या सिर को झाऊ के समान झुकाना, अपने नीचे टाट बिछाना और राख फैलाने को ही तुम उपवास या यहोवा को प्रसन्न करने का दिन कहते हो?
यहाँ पर परमेश्वर कह रहे हैं कि केवल तुम ये सारी चीजें कर लेते हो, सिर को झाऊ के समान बना लेते हो, टाट बिछा लेते हो, राख फैला लेते हो, भूखे प्यासे रह लेते हो, क्या इनसे मैं खुश होता हूँ? क्या ये सही नहीं है कि तुम अपने आप को दीन करो? छठे वचन में यहाँ पर परमेश्वर कहते हैं, जिस उपवास से मैं प्रसन्न होता हूँ वह क्या ये नहीं कि अन्याय से बनाए हुए दासों और अंधेर सहने वालों का जुआ तोड़कर उनको छुड़ा लेना और सब जुओं को टुकड़े टुकड़े कर देना? क्या ये वह नहीं है कि अपनी रोटी भूखों को बांट देना, अनाथों और मारे मारे फिरते हुओं को अपने घर ले आना, किसी को नंगा देखकर वस्त्र पहनाना और अपने जाति भाइयों से अपने आप को ना छिपाना? यहाँ पर परमेश्वर कहते हैं, ये दिखावटी उपवास मुझे पसंद नहीं है, इन बातों से मैं प्रसन्न नहीं होता हूँ, बल्कि मैं उन बातों से प्रसन्न होता हूँ जब तुम सच्चाई के साथ अपने जीवन को जीते हो। यहाँ पर परमेश्वर कह रहे हैं, अपनी रोटी भूखों में बांट दो, अनाथों और मारे मारे फिरते हुए लोगों को अपने घर ले आओ, उनकी सुधि लो, यदि किसी को नंगा देखो तो अपने वस्त्र उसे दे दो, अपने वस्त्र उसे पहना दो। यहाँ पर दसवें वचन में परमेश्वर कहते हैं, उदारता से भूखे की सहायता करें और दीन दुखियों को संतुष्ट करें, तब अंधियारे में तेरा प्रकाश चमकेगा, तेरा घोर अंधकार दोपहर का सा उजियाला हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, यहाँ पर हम देखते हैं, यदि हमारे जीवन में प्रभु यीशु मसीह का चरित्र, उसकी दीनता, उसका प्रेम, उसकी कृपा, उसकी भलाई हमारे जीवन में नहीं पाई जा रही है, तो हम चाहे 40 दिन या 40 साल भी भूखे और प्यासे रहे, उस उपवास का रखने का कोई भी मतलब नहीं है। वो उपवास व्यर्थ है, वो उपवास परमेश्वर तक नहीं पहुँच रहा है। उसके लिए तो अच्छा यह है कि हम ज्यादा से ज्यादा दीन दुखियों की मदद करें, अपनी रोटी भूखों में बांट दें। और इस बात को हम देखते हैं मत्ती का सुसमाचार उसका 25वां अध्याय और उसके हम जब 33वें वचन से लेकर 40वें वचन तक पढ़ते हैं, वहाँ हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के न्याय का सिंहासन सजता है और जो धर्मी लोग होते हैं उन्हें दाहिनी ओर और जो परमेश्वर के विरोध में होते हैं उन्हें बाहिनी ओर कर दिया जाता है। और वहाँ पर प्रभु यीशु मसीह उनसे क्या कहते हैं, आइए हम पढ़ लेते हैं। तब राजा अपने दाहिनी ओर वालों से कहेगा, हे मेरे पिता के धन्य लोगों, आओ उस राज्य के अधिकारी हो जाओ जो जगत के आदि से तुम्हारे लिए तैयार किया गया है। क्योंकि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाने को दिया, मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेशी था, तुमने मुझे अपने घर में ठहराया, मैं नंगा था, तुमने मुझे कपड़े पहनाए, मैं बीमार था और तुमने मेरी सुधि ली, मैं बंदी गृह में था और तुम मुझसे मिलने आए। यहाँ सैंतीसवें वचन में लिखा है, तब धर्मी उसको उत्तर देंगे, हे प्रभु, हमने कब तुझे भूखा देखा और खिलाया, या प्यासा देखा और पानी पिलाया? हमने कब तुझे परदेशी देखा, अपने घर में ठहराया, या नंगा देखा और कपड़े पहनाए? हमने कब तुझे बीमार या बंदी गृह में देखा और तुझसे मिलने आए? तब राजा उन्हें उत्तर देगा, प्रभु यीशु मसीह उनसे कहेगा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुमने जो मेरे इन छोटे से छोटे भाइयों में से किसी एक के साथ ये किया, वह मेरे ही साथ किया। हालेलुया। तो यहां पर हमारा जीवन जो है पूरी रीति से भलाई वाला होना चाहिए। जब हम किसी, किसी जरूरतमंद के साथ, किसी दीन दुखी के साथ, किसी परेशान व्यक्ति के साथ, भूखे के साथ, अनाथ के साथ यदि कोई भलाई करते हैं, तो यहां प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं वो तुम उनके साथ नहीं करते हो बल्कि मेरे साथ करते हो। और यशायाह नबी भी यहां पर लिखते हैं, परमेश्वर यहां कह रहे हैं कि मैं ऐसे झूठे आडंबरों से प्रसन्न नहीं होता हूं, बल्कि तुम्हारे जीवन के चाल चलन और चरित्र के द्वारा, तुम्हारी भलाई के द्वारा, तुम्हारे प्रेम के द्वारा मैं प्रसन्न होता हूं। तो अपने आप को शारीरिक उपवास में लाने से पहले हमें यह जांचना होगा, क्या हमारे जीवन में वो चरित्र पाया जा रहा है जो प्रभु यीशु मसीह की परछाई में है? क्या हम नई सृष्टि बन गए हैं? क्या हम पाप रहित जीवन जी रहे हैं? क्योंकि यदि हम अपने आप को नई सृष्टि की तरह नहीं जी रहे हैं तो चाहे हम कितने भी उपवास करते रहें, पूरे पूरे दिन बैठ करके हम, अ, प्रभु प्रभु करते रहें, बाइबल पढ़ते रहें, प्रचार सुनते रहें, अपने मीटिंग्स अटेंड करते रहें, चर्चेस में जाते रहें, लेकिन यदि हमने अपना जीवन नहीं बदला है, अपने मन को नहीं फिराया है, तो ये सारी चीजें व्यर्थ हो जाती हैं। तो सच्चा जो उपवास है वो ये होता है कि जब हम अपनी रोटी किसी भूखे को दे देते हैं, यदि किसी नंगे को देखकर अपना कपड़ा उसे पहना देते हैं, तो ये असली त्याग होता है। तो ये सबसे बड़ा त्याग है जिसे हम परमेश्वर के प्रति अपने प्रेम को प्रकट करने के लिए कर सकते हैं। मेरा यहां पर कतई तौर पे यह कहना नहीं है कि हमें उपवास नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उपवास रखना है, क्योंकि पहले सदी की कलीसिया के मसीही विश्वासी प्रार्थना और उपवास किया करते थे और उपवास से हमारा संबंध परमेश्वर से गहरा होता है। लेकिन उससे पहले अपने आप को यह जांचना भी है कि केवल इन आडंबरों के काम को करने से ही हम धार्मिक नहीं ठहरेंगे, ना ही इन कामों को करने से परमेश्वर हमारी सुनेगा। यदि हम अपने आप को नई सृष्टि बना लेंगे, प्रभु यीशु मसीह के चाल चलन की परछाई में अपने आप को बदल लेंगे, तभी हम वो उपवास कर पाएंगे और सही मायने में वो उपवास सार्थक बन पाएगा और वो उपवास और वो प्रार्थना परमेश्वर को सुनाई देगी। और जब हम रोमियो की पत्री उसका बारहवां अध्याय और उसके पहले वचन को पढ़ते हैं तो यहां पौलुस लिखते हैं, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूं कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। यहां पर पौलुस कह रहे हैं कि अपने शरीरों को, अपने अपने शरीरों को, जो मसीही विश्वासी हैं, अपने अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ। कोई और त्याग नहीं, केवल अपने शरीर को। और वो हम कैसे कर सकते हैं? प्रभु यीशु मसीह के चरित्र को, उसके स्वभाव को, उसके चाल चलन को अपने जीवन में ग्रहण करके, अपने जीवन को उसकी परछाई में जीकर हम अपने आप को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ा सकते हैं और अपनी आत्मिक सेवा पूरी कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, उपवास रखने से पहले अपने आप को हम जांच लें कि हम किस रीति से उपवास रख रहे हैं। क्या हमारे जीवन में कहीं कोई ऐसी चीजें पाई जा रही हैं? यदि पाई जा रही हैं तो सावधान हो जाइए। आपका भूखा रहना, आपका परेशान रहना परमेश्वर को सुनाई नहीं देगा, परमेश्वर को दिखाई नहीं देगा। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, हमने यहां पर बात की कि मसीही विश्वासियों पर किसी भी प्रकार से जो उपवास करना है वो कंपलसरी या अनिवार्य नहीं है, लेकिन हमें यह रखना होगा क्योंकि प्रार्थना और उपवास से हम अपने संबंध को परमेश्वर के साथ जोड़ सकते हैं। और सच्चा उपवास क्या होता है यह भी हमने यहां पर जाना है। और अब बात करते हैं दूसरी बात की कि नए नियम के अनुसार किस रीति से उपवास रखना चाहिए। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, हम जब नया नियम पढ़ते हैं तो हमें कोई भी रीति यहां पर नहीं बताई गई है कि आपको ऐसे उपवास रखना है। आपको सुबह खाना है, आपको शाम को खाना है, या आपको ऐसे नहीं खाना है, इतने दिन रखना है, इतने दिन नहीं रखना है। ऐसा कोई भी नियम, ऐसा कोई भी कमांड, ऐसा कोई भी आदेश हमें नए नियम में नहीं दिया गया है। और जब हम पुराने नियम को देखते हैं, क्योंकि पौलुस कहते हैं कि जो व्यवस्था है, जो पुराना नियम है, वो मसीही विश्वासियों के लिए शिक्षक है, हम उससे सीख सकते हैं। और जब हम पुराने नियम में देखते हैं तो वहां पर हम अलग-अलग प्रकार के उपवासों को देखते हैं। जैसा अभी हमने जाना, तीन प्रकार के उपवास होते हैं। तो जब कभी भी हम उपवास रखें तो हमारे लिए कोई रीति नहीं है कि हमें ऐसे रखना है। जैसा भी हम अपने मन में ठाने हम वैसा उपवास रख सकते हैं, क्योंकि जैसा हम करेंगे वैसा ही प्रतिफल परमेश्वर की ओर से हमें मिलेगा। हम चाहे कैसा भी उपवास रख सकते हैं। यानी कि अगर हम ये कहें कि हम, अ, पूरे दिन में कोई भी, अ, जो है, अ, भोजन नहीं करेंगे, केवल हम जल पे रहेंगे, तो ये भी एक तरीके का उपवास है। आप अपना समय भी निर्धारित अपने आप से कर सकते हैं, सुबह छह बजे से लेके शाम के छह बजे तक, या रात के बारह बजे से लेके अगले शाम छह बजे तक, जो भी आपके जितना भी शरीर आपको अलाउ करता है आप उस प्रकार से कर सकते हैं। परमेश्वर ने आपको बाउंड नहीं किया है कि आपको ऐसा ही करना है। आप अपनी क्षमता के अनुसार अपने उपवास को रख सकते हैं, आंशिक उपवास भी रख सकते हैं, पूर्ण उपवास भी रख सकते हैं। उपवास रखना अपनी आराधना, अपनी उपासना को परमेश्वर के चरणों में अर्पित करने का एक तरीका है। तो यहां पर किस रीति से उपवास रखना चाहिए ये आप अपने आप खुद डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर मनों को जांचने वाला है। जैसा मैंने आपसे कहा ना, हो सकता है कि आप पूरे जीवन में उपवास ना रखें, लेकिन अपने जीवन का चाल चलन आपने परमेश्वर के ग्रहण योग्य बनाए रखा तो ये आपका सबसे बड़ा उपवास हुआ जो जीवन भर आपने किया। लेकिन यदि आपने उपवास करे, सब कुछ करा, लेकिन आपका जो चाल चलन है वो प्रभु में नहीं है, आप नई सृष्टि नहीं है, तो फिर आप कितने भी उपवास रख लीजिए उसका कोई भी फायदा नहीं होगा। तो जैसा भी आपकी क्षमता है उसके अनुसार अपना उपवास चुन सकते हैं। इन तीन तरीके के उपवासों में से आप कोई सा भी उपवास चुन सकते हैं। आंशिक उपवास भी रख सकते हैं। आप चाहें तो कहें, आप ही अपने मन में ठान लीजिए कि मैं 40 दिन तक मैं नॉनवेज नहीं खाऊंगा, साधारण खाऊंगा, ये मैं परमेश्वर के लिए कर रहा हूं। आप चाहे कुछ भी करिए, आप, अ, केवल, अ, भोजन त्याग दीजिए या ये कहिए कि मैं केवल जल के साथ ही रहूँगा, या फिर पूर्ण रूप से भी आप उपवास रख सकते हैं अपनी शारीरिक क्षमता के अनुसार। तो इसके विषय में कोई भी नियम या कोई भी बाउंडेशन, कोई भी कमांड या कोई भी आदेश मसीही विश्वासियों को नहीं दिया गया है, क्योंकि हम जानते हैं मसीह विश्वासियों को स्वतंत्र रखा है ताकि वो स्वतंत्रता के साथ अपने जीवन को परमेश्वर के ग्रहण योग्य बनाएँ और सत्य वचनों को यानी इस पवित्र शास्त्र के वचनों को अपने जीवन में सत्य रीति से लागू करें, ताकि हम उस अनंत जीवन को प्राप्त करें, उस सहभागिता को प्राप्त करें जिसका वादा प्रभु यीशु मसीह ने मुझसे और आपसे किया है। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, यहाँ पर हमने उपवास के विषय में जाना कि उपवास क्या है, सच्चा उपवास क्या है और मसीही विश्वासियों पर उपवास अनिवार्य नहीं है और हम अपनी शारीरिक क्षमता के अनुसार किसी भी प्रकार का उपवास रख सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर मनों को जांचने वाला है। वो हमारी शारीरिक चीजों को नहीं बल्कि आत्मिक और मनों की चीजों को देखता है और उसी के अनुसार हमारा वो न्याय करेगा। तो आज के लिए इतना ही। प्रभु आप सबको बहुत आयत की आशीष दे, अपने वचनों में बढ़ाए। प्रभु यीशु के सामर्थ्य नाम में आमीन। प्रेज the Lord. जय मसीह की।